और राइट चलिए तो यहां पर हम अपना आगे का टास्क करते हैं सबसे पहले तो तो देखो मैसे तो आपको ना कहीं जाने की ज़रूरत नहीं पड़े भी मैंने इसलिए यहां पर फाइल में ना क्यों चीज़ें काफी जादा की वानेट पे जाते हैं तो टाइम बाट लग कि आपका जैसे कॉंटेक्स ताइगा अभी इंस आएगा सभी कुछ इसमें लगा रगा रखा तो यहीं बेस पूछा तो इसको हम ले लेते हैं और यहां पर पेस्ट कर देते हैं दूसरी चीज आपको क्या करने क्लिए ने कहाता तो इसके स्टेप्स को फॉलो कर लोग तो भी जुझाएगा काम आपका फिर दूसरी चीज मेंने क्या कही थी कि भाई इसाइड दा कॉन्फिगेशन प्रवाइड हमें क्या करने की यह डेटाबिस इलेटेड कॉन्फिग्रेशन देले सबसे पहले ट्रांजेक्शन को अनुटेशन डिवन बनाना है तो यहां पर आप लिखेंगे एक सेकेंड तो सबसे पहले आपको लिखना है ट्रांजेक्शन अनुटेशन डिवन ठीक है तो यह आपको मिल जाएगा है दूसरी चीज आपको क्या करनी है अब आपको बीन्स बनानी स्टार्ट करनी है सबसे पहले ड्राइवर मैनेजर डाटा सूर्स देखो वैसे तो मैं यहां से कॉपी पेस्ट कर सकती हूं लेकिन आपको इसका मैंडूल कॉर्मेट भी पता होना चाहिए इसलिए एक काम कर रहे हैं इसको अभी के लिए यहां पर बना लेते हैं नहीं यहां है तो वहां से भी देख सकते हैं तो बीन का आईटी बनाते हैं और हम इ एक shortcut याद अटना है control shift T इसका यूज करोगे control shift T का और यहाँ पर जो class का नाम था ड्राइवर manager data source इससे लिखना स्टार्ट कर दीज़े ड्राइवर manager data source फाइल मिल गई इसको open कर लो और फिर इसका qualified इसका qualified name उठाने और यहां पर लगाने तो आपके पास इसका पूरा नाम आजाएगा मतब देखो खुड टाइप करेंगे कहिना गलती शूट जाती है बेटर है वहां से हम qualified name उठाले सीज़ा फाइल अब हमें जैसे हमने प्रॉपर्टीज आड करना सीखा था ना वैसे हमें इसकी प्रॉपर्टीज आड कर यह इसकी चार प्रॉपर्टीज है और जो नाम दे रखा है जैसी spelling दे रखिया ना वही यूज करना नहीं तो एर रा जिसकी हमने वहां पर भी बीन ख्रॉपर्टीज इसके जो वैरियेबल्स के नाम है वही नाम आपके वहां पर दे चाहिए तो यह चीज ध्यान में रखनी है नहीं तो फिर दिक्कत आएगी तो देखो driver class name to use तो यहां पर आपको क्या करना है इन सारे नामों को सही से लिखन लेंगे तो property name config.xml में आते हैं और यहां पर ले लेते हैं यह वारा driver class में और इसकी जो value है जैसे मैंने value add करना बताया था आपको काफी तरीके से बताया था तो किसी भी तरीके का use कोई देखकर नहीं तो value आ गई अब driver class name में देखो क्या आता है जो आपकी driver class का नाम होता ठीक है तो आपकी जो driver class का नाम है जैसे हम लिखते थे com.myscale.cj.jdbc.driver पहले property दूसरी property आगी दूसरी property क्या है URL तो URL ले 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 लेते हैं इसकी value define कर देखते है URL क्या है यादो क्या आपको क्या दा जीडीबी सी कॉल इसके पॉलन डबल स्लैश का लोकल होस्ट क्या था डबल थी 06 अग्ष्ट डेटाबेस का नाम कंपनी वन कर थे तो यह हमारा डेटाबेस का पपट्टी सेंट अग्या इसके बाद यहां प्रॉपर्टी लेते हैं और इसमें क्या एगा यूजर ने तो यूजर नेम जो है आपका उसकी वाल्यू दे दीजे पर इसी तरह से चौथी प्रॉपर्टी आ जाएगी पास्वड वैल्यू थी वह सेट कर जाएगी तो यहां पर आपके पास क्या बन गई एक तो फॉर्स आपको अब अपनी सेकंड बीन को क्रियेट करना है अब देखो सेकंड बली जो बीन बननी है यह दो हुए फस्ट डेटा सोर्स डेटा सोर्स के बाद अगला काम क्या करना है अगला काम है क्या लेकालना लोकल सेशन प्रक्ट्री बीन इसका अब जैसे हमने किस्कीन का ली थी ड्राइवर में नेजर की तो लोकल सेशन प्रक्ट्री बीन तो यहां पर हम इसका भी क्वालिफाइड नेम लेंगे और इससे कहां पर लेकर रहेंगे अगर आपको हाइबनेट का पुराना वर्जन यूज करना हो तो हाइबनेट 5 की चका 4 या 3 वी कर सकते ठीक है तो डिपेंड करेगा आप कौन सा वर्जन का वाल रहेंगे तो उसके अपर्डिंग आपका काम चलेगा तो बीन आइडी यहां पर आ गया अब बीन आइडी के साथ क्लास भी आ गई अब इसकी जो प्रॉपर्टी है वह क्या है कि इसको चाहिए थी डेटा बेस की तो चलो हो गई थी हाइबनेट लाएंड इसको देंगे ही मतबले ही धी क हाइबनेट की कउफिगरेशन होती है वह हम यहां सेट कर रहें तो क्योंकि भी डेटा सॉर्स क्या है तो यहां data source में S capital ध्यान पर रखना तो data source में ठीक है तो इसमें क्या आएगा name data source और value में उपरवली bean का नाम यहां आजाएगा ds ठीक है value भी नहीं आएगा वैसे तो bean name दे रहे हैं तो क्या देना चाहिए था रख देना चाहिए ठीक है तो आप दूसरी property लेख लेते हैं अब दूसरी property देखो क्या है hibernate properties तो hibernate properties के नाम से आएगा अब hibernate properties के अगर हम बात कर रहे हैं तो इसके इंदर value नहीं आएगी इसके यह करा की लिस्ट है जो हमारी property वाली हमने कल सीखी थी ना collection में यह उसी के हिसाब से काम रहेगा तो हम यहां पर बना देते हैं प्रॉप्स और इसमें क्या बनेगा प्रॉप्स की क्या लगती है की लगती है तो पहली है hibernate.dialect तो हम यहां लिख लेंगे माय स्केल 5 डालेट इसके साथ 55 भी आचका है मार्केट में 57 भी आचका है ठीक है और 5 जो है वो थोड़ा पुराना है तो आप चाहों तो आप दूसरा वाला भी यूज कर सकते वह आपकी उपर है कि आपको कौन सा बारा चाहिए तो मैं यहां पर अभी के लिए ना बीच का पॉर्पर्टी डेते हैं दूसरी प्रॉपर्टी क्या है अब देखो यह वरी जो क्रॉपर्टी यह तो हम लिखेंगे है रुपर्ण डॉट शोंस्कोर इसके लिखना है और इसकी वालू को क्या क्रेंगे प्रू कर देंगे तो बैग्ग्रांड की खुरी इसको भी है इसके बार एक और चीज आती है इसको हम क्यों यूज करते हैं Hibernate on DDL को ताकि यह बताजैंewし in benefiting को watching格 के अगर आप नहीं मिलता यह मिलता है तो उसकेश में आपको कैसे काbeट है तो हाबने टुो DDL का मतलब पता है 가 है looking to DDL मतलब data definition match मतलब एक तरह से टेबल बनेगा नहीं बनेगा अपडेट होगा क्या होगा वो सब इसकी रोटी होगा तो hbm to ddl.auto यूज़ करते हैं तो हम लेखेंगे hibernate.hbm to ddl.auto अभी के लिए मैं इसको अपडेट पे रख रहे हूं ठीक है अपडेट क्यों रख रहे हूं कि मुझे बता है इतन नम का मेरे पास कोई table नहीं है तो नयाई बना दे और अगली बार क्या करेंगा उसी इतन में records जालता रहे हैं तो इसलिए मैंने इसको क्या कर दिया अपडेट पर रख दो इसके बार आप इसका property tag close कर दोगे और props को भी और property को close कर दोगे अगली property है annotated classes ठीक है मतब आपने कौनसी वाली class उसके है तो यह वाली property तो end होगे इसमें यह तीन चीज़ ही दे रहे है यह भी एक तरहां का लिस्ट है तो हम यहाँ पर लिखेंगे annotated classes और यहाँ पर हम क्या देंगे लिस्ट अब लिस्ट के अंदर जो value आनी है फिल्हाल तो एक ही class है हमारे पस एक से ज़्यादा class होती तो हम दे देते नाम उसका तो हम यहाँ पर value tag लगा देते हैं और यहाँ पर लिख देते हैं form.files.employee तो class का नाम देंगे जिसमें हमने annotations का लूज किया है तो यह हमारी property बनेगी किसके लिए local session factory bean के लिए तो यह हमारी hibernate की सारी configurations को set करा देगा अब hibernate जब set उचाता है न तो हमें hibernate template का bean भी बनाना है और उसको क्या देना है session factory में factory देना है तो हम इसे भी बनाएंगे तो यहां पर एक और भी बनेगी जिसका id क्या बनेगा कुछ भी बना सकते है ht रखना है ठीक है h template रखना है नाम कुछ भी रख लो बस उसकी जो class है वह सई से लेनी है तो control shift t कर लो और हम यहां पर लिए हैं hibernate template तो hibernate template की जो भी class मिलती है उसका copy कर लेंगे qualified name और उसके बाद config.xml में आके यहां पर इसका नाम है ठीक है फिर इसके बाद यहां पर इसकी property बनेगी और यहां पर हमें क्या देना है session factory बत्ब जो configuration आपकी किसम में आती थी hibernate में app.java में आती थी वह यहां आ रही है वहां पर बिदा था ना session factory का object तो वही यहां पर बनेगा ठीक है तो session factory आ गया और इसके बाद इसकी जो value है value नहीं आएगी ref आएगी ref के अंदर क्या नाम दे देंगे हम नहीं पर factory का नाम देंगे ऊपर वाली बीन का ठीक है तो factory यहां पर सेट हो जाए बस इसके अंदर एक ही property जाए इसके बाद जब आपका hibernate template set हो जाता है तो आपको कोई भी transaction करनी होती है तो आपको transaction का भी तो रखना पड़ता है ना तो इसलिए हम यहां पर hibernate transaction manager का bean create करेंगे तो आपनों को यहां पर इसका भी bean create करना है तो bean बनानीजे इसका भी तो यहां पर हम क्या रख देते है ID में कुछ भी रख देते हैं TM रख देते हैं और इसके साथ साथ इसकी class बना रहेते हैं class बनाते वक्त यहां पर आप अगें control shift T कर सकते हो तो आपको क्या लिखना है hibernate transaction manager तो transaction manager को क्या चाहिए होता है data source ठीक है इसके पास जो variable है session factory का भी है data source का भी है तो यहां पर आपको बस क्या सेट करनी है अगर आप transaction manager ले रहे हो तो आपको session factory ही सेट करनी है data source नहीं देने की जरूरत पड़ेगी वो अपने आप देख लेगा वी session factory के बरस तो automatically data source पहले से ही है तो दुबारा से क्यों देंगे तो यहां पर हमें बस इसी का ध्यान में र ठीक है नहीं तो गडबर हो जाएगी और फिर यहां पर आपको क्या करनी है प्रॉपर्टी नेम में इसको भी क्या देना है session factory और यहां पर ref करके क्या देंगे factory कर देंगे मत्तब हाइबन टेंपलेट और transaction manager दोनों के पास किसको object आ रहा है session factory ठीक है तो यह चीज आपको ल कि यह वाली बीन बन गई अब आप लास्ट में आकर सुडेंट डाउ की बनाओगे ठीक है यह सुडेंट डाउ यहां पर है वैसे हमारी वाप एंपलोई डाउ बनाओगे ठीक है तो चाहिए यहां पर हम क्या लिखेंगे इसके इंदर बीन इडी कर देते हैं हमने लिया था एंपलोई डाउट मैं शॉटकट लेते एंपलोई डाउट और यहां पर हम इसकी क्लास बना देगे तो यहां लिखेंगे और एंपलोई डाउट ठीक है आफ्लिट यहां पर आएंगे यहां आने के बार देखो वैसे तो हमने अगर मैं अगर में आपक यहां पर देने की जरूरत नहीं होती, यहाँ पे मुझे ये चीज करने की जरोद नहीं पड़ेगी, प्रॉपर्टी, लेकिन अगर आप सीख रहे हो, फिर फिर हाल के लिए हम क्या करते हैं, अभी के लिए आटो वेरिंग खटा देते हैं, अभी के लिए खटा देते हैं, और यहाँ पे क्या बनाने हैं, प्रॉपर्टी, क्योंकि फिर ऐसे ये चीज नहीं सित्पा होगे, कि यहाँ पर लगाने हैं, तो कैसे लगाने हैं, तो आप लोग यहाँ पर हाइबने, टैंपलेट का जो भी नाम बहां यूज कर रहे हो न, क्लास में, फिर इसकी क्या बना दो, वैल्यू ब आएगा, ओके, तो यह आपकी क्या बन गई, बीन सेट हो गई, यह आपकी पूरी क्लास का कॉन्फिगरेशन आ गया, मतलब एग में ही सारी कॉन्फिगरेशन चलेगी, हाइबनेट की भी, डेटा सोर्स की भी, क्लास की, फ्रेशिन प्रट्परीस, सब कुछ इसी में आ गया जो हाइबनेट ग्रम एक क्लास में जाके कर रहे है, ठीक है, अब इसके बाद आजाईए यह आप डॉट जावा, अप डॉट जावा में अने के बाद, आप लोगों को नेक्स टास्क क्या करना है, नेक्स टास्क आपको यह करना है कि यहां पर आके आप लो, application context का object बना लो, as usual, equals to new class path, xml application context ले लो, यहां पर देदो, config.examl, अब यहां पर आप लोगे, context.getbean, getbean किसकी करनी है, employee की, ठीक है, तो getbean करनी है employee की, ताकि बही employee का object यूज़ करते हैं, या फिर आपको function किसका यूज़ करना है, employee DAO, तो हम यहां पर employee DAO, ठीक है, e-down नाम से दीना, bean हमारी, उसको get कर लेते हैं, और यहां पर लगा देते हैं, employee DAO.class, ओके, और इसके बार इसे हम assign करा देते हैं, इसको हम assign करा देते हैं, यहां पर employee bean के अंदर, तो यह हमारी bean setup, अब इस bean के help से हम कोई भी task करा सकते हैं, let's suppose I want to like save a record, तो इसके लिए मुझे क्या करना है, अब देखो, मैंने न, employee का वहां पर bean नहीं बनाया, तो अगर आप employee का भी bean गेट करना चाहते हो, तो फिर आपको क्या करना पड़ेगा, यहीं पर, bean id करके, emb बना दो, class बना दो, क्या नाम था, com.files.employee, जाए, आगे का कुछ मत करो, सिर्फ bean बना कर शोड़, और यहां पर app.java में, अगर मुझे employee का भी object गेट कर, तो बस मुझे क्या करना है, यहां पर आरके context.get bean, और यहां पर हम क्या लिखेंगे, emb, ठीक है, और इसके बाद, इसको हम क्या कर देंगे, typecast कर देंगे, अब अगर आपके पास employee का object आ गया, उसको भी use कर सकते हो, विक्कि देखो, मैंने यह object क्यों लिया, क्योंकि मुझे यहां पर values को set करा रहा है, क्योंकि मैं save record करवाने वाली, तो save record चलाऊंगी, तो भी employee के पास record जाएगा, इसलिए मैंने इसका बीन भी बना दिया, तो अब हम यहां पर क्या करते हैं, पहले तो e.set id कर देते हैं, देखो id set करने की ज़रूरत है, नहीं है, प्रीकि id तो क्या है, auto वाला चल रहा है, तो name लगा देते हैं, तो मालों मैंने नियाम दे दिया, नाम देते हैं, e.set क्या करनी है, salary, तो salary लगा दी, float में था, तो f लगा देते हैं, अब इसके बाद हमें क्या करना है, हमाई जो bean नाम की उपर बनी है, तो bean dot क्या करना है, यहां हमें हमें इसको save employee करना है, तो save employee को e दे दीजे, यह क्या return कर रहा है, अच्छा कुछ भी return नहीं कर रहा है, क्योंकि हमने वहीं पर प्रिंट करना दिया था, तो अगर हमें इसको देखना है, तो यह भी आ जाएगा, after this bean dot करके, क्या था, इसमें get records, तो जितने भी record बने होंगे, सारे get होंगे, ठीक है, तो हम यहां पर इस तरह से records बना सकते हैं, अगर आपको एक से ज़्यादा record चाहिए, तो आप क्या कर सकते हो, same काम दुबारा भी कर सकते हो, तो यहां पर आपके पास, यहां पर इतना लाएगा, ब पर बनाया, छोड़ दिया, अब जब सेफ कराया है, तो यहां पर बटन दबाओ, उसका option यूज करो, इसका काम करना है, उसका काम करो, एजी रहा जाएगा ना काम हमारे लिए, तो यह हमारे लिए beneficial है, तो अभी आप क्या करिए, इससे ले लीजे, और for each loop लगा लो, employee, E कर करके, अच्छा, E तो already है, तो even कर देते हैं, और even में क्या देते है, records, और sys out करके, even को print करा लिए, अब अगर मैंने इस program को run किया, तो let's see इसमें क्या क्या आता है, पहले तक exception ही आएगी, ठीक है, देखो, create table E 10, यह table create करने गया, और table जब create करने गया, I think तब भी कुछ problem आई है, अब यहाँ पर आपको यह देखने को मिलेगा, कि problems क्या क्या आ सकती है, उनको कैसे resolve करते है, देखो, जब यह table create करने गया, उसके बाद देखो, यहाँ पर error आ रहा है, क्या error आ रहा है, इसको पड़ते है, error creating bean with name, edow, defined in class path resource, config.xml, error क्या आ रही है, इसको, error setting property value, इसको property value set करने में problem आ रही है, और कौंसी वाली property set करने में problem आ रही है, वो भी देख लेए, invalid property, ht of bean glass, pound dot files, dot employed of bean property, ht is not write table, or has setter method, has invalid setter method, मैंने क्या कहता, या तो setter लगाना पड़ेगा, या auto wire करना पड़ेगा, हमने तो दो नहीं हटा दिया, तो हमें बस क्या करने है, इधर आना है, किसमे, down में, चलो इसका setter लगा देते हैं, वैसे भी सिरफ setter की जरूरत है, getter की तो जरूरत ही है, तो all shift s करते है, generate, करा देते हैं, इसका क्या चीज़, select setter, fine, अब इसको एक बार रेंगा, पर देखते हैं, exception हो दिखानी होती है, basically, क्योंकि देखो, problem क्या है, hibernate template from hd, no match in editors or conversion strategies found कह रहा है, वो कह रहा है, कि canceling refresh attempt, exception encounter during this, अच्छे, यह भी पूरा निवा, तो अभी देखो, क्या रिखा रहा है, error, क्योंकि main spring में, errors रपे चानने, बहुत जरूरी होते हैं, इसलिए, जब मैं कराती हूँ, तो मैं पहले errors ही दिखाती हूँ, maximum times, ठीक है, तो यहां पर देखिए, क्या रही है, error क्या रही है, error creating bean, उसको bean बनाने में दिक्कत आ रही है, ठीक है, और क्यों आ रही है, यह भी बताया होगा, इसने, fail to convert property value of type, java.language.string to require type, required बत्त, जो जी चाहिए थी, हां जी, for property, ht, illegal state exception, java.language.string to require type, hibernate template, for ht known conversion strategy, found कह रहा है, ठीक है, कभी कबार problem देखिए, उपर वाले में आपको ठंसे ना भी दिखे, एक बार पूरा जरूर्ट पढ़ना, नीचे का भी, convert कर रहा था यह property को, कह रहा है कि हमने string दिया है, लेकिन हमें क्या चाहिए था, hibernate template चाहिए था, इस वज़े से यह इसको क्या नहीं कर पा रहा, convert नहीं कर पा रहा, आगे चलते, last में भी यह है, required type क्या था, hibernate template, ht के लिए, और हमने क्या देदिया, string दिया, तो एक बार हम इसकी तरह config देखते हैं, क्योंकि हमने अपनी तरफ से ठीकी दिया था, अब problem आ रही है, तो एक बार हम देखना पड़ेगा भी, config में चलके देखते हैं, क्या दिकत ही इसकी, देखते हैं, हमने यहां लिया था, property में hibernate template, हमने template कहां भी, अरे यार, देखो, हमने यहां पे गड़बड़ी कर दी न, ref बना लिया इसको, value नहीं बनाया, तो by default वो string डून रहा है, तो reference देना ज़रूरी है, बागियों में भी check कर लो भी है, ठीक है सम्में, fine, तो safe करते हैं इसको, बादब एक छोटी सी चीज़ कर देखो, कितने अरण निकाल के दिखा दिखा दिया से, देखने वाला तो वैसे ही डर जाएगा, भाग जाएगा, किया छोड़ इतनी सद्दीक कौन करे, पता क्या चलता है last में, एक छोटे ऐसा word की गलती थी, और maximum times यही होता है, कोई नहीं, errors आएंगे तो सिखा के भी जाएंगे, आपको काफी सारी जीवें, अब देखो, हमने वहाँ पर इतना तो कर दिया था, कि हमार पास आगया, तो अभी है क्या कह रहा है, देखो, invalid data access, API usage exception, मुझे रहा है भी आप जो API यूज़ कर रहे हो, उसमें है problem, क्या कह रहा है, write operations are not allowed in read-only mode, flush manual, turn your flush mode.comit read-only marker with transaction, देखो, यह वाला जो exception है न, यह क्यों आ रहा है, यह आता है version की वाज़से, पुराना जो versions थे न, hibernate की, उसके अंदर हमारे को write mode की permissions को रगाना पड़ता था, तब जाकर हम database को use कर पाग रहे थे, तो अभी हमने कौन सा वाला यूज़ कर लिया, 5.6, 5.6 था, 22, 5.3, तो 5.3 के साथ problem जा थी, कि वहाँ पर write mode के exceptions आ जा जा, तो हमें क्या करना पड़ेगा इस case में, वर्दन दबलना पड़ेगा, या फिर, हमें क्या करना पड़ेगा, write operations को valid करना होगा, अब यहाँ पर आपको एक और चीज़ जो सीखनी है और करनी है, यह exceptions मैंने इसले निकल वाई, क्योंकि मुझे पढ़ा था, क्योंकि ऐसी problems आपको बहुत दिखने वाली है स्प्रिंग के साथ में, क्योंकि चीज़ें जाला है ना, तो इसले काफी चाहती चीज़ों में आपको problems दिखने वाली है, तो एक website है, stack overflow, इसको friend बना लो, error आया, copy करना है, Google में जाके paste करना है, ठीक है, तो यहाँ पर आके क्या करना है, देखो stack overflow में, जो common errors आते रहते हैं, उनका सब का answer आपको मिली जाते है, तो यहाँ पर अगर आप देखो के तो क्या लिखा रहा है, write operations are not allowed, same error जो हमने रेखा रहा है, ठीक है, तो यह क्या कह रहा है, भई मेरे को यह problem आ रहा है, और मैंने सारी फाइल पर ठीक बड़ा थी, फिर भी problem दिखा रहा है, क्यों दिखा रहा है, तो यह इसमें अपने पूरी के पूरी, राम गानी आप पर लिखते के डाल दी, यहाँ इसका answer भी मिल जाएगा, वो कह रहा है, आपने मिस कर दिया transaction manager defining definition C, तो वो कह रहा है, कि आपको spring XML config में क्या करना था, transaction manager का बइन बनाना था, जो कि हमने तो बनाया था भी, है न, carbonate transaction manager हमने बनाया था, और उसमें property name दिया था, कौनसा वाला session factory, लेकिन problem पता है क्या है, हमने एक चीज छोड़ दी, एक annotation आती है, add the rate transactional, जो वो read only वाली problem दिखा रहे हैं, वो इसकी वज़े से दिखा रहे हैं, तो हमें इसे लगाना पड़ेगा, कहां पे लगाना पड़ेगा, जहां पर भी हमारा method यूज़ हो रहा है, किस चीज के लिए, insertion के लिए, तो अगर हम add the rate transactional लगा देंगे, annotation को, ठीक है, देखो, क्या देखा रहे है, लाइज दी रोड़ देख, add the rate transactional annotation should be used, in service layer, not in doubt layer, like in this example, transaction annotation test spring, तो वो कह रहा है, कि भाई, इसको कहां पर यूज़ करना है, transaction को, add the rate transactional को, आपकी class में use करना है, जहां पर भी तुम लोग को save कर आने जारे, अगर तुम वहाँ पर इसको use कर लोगे, तो दिक्कत नहीं आएगी, तो यह क्या कहरा देखो, tell spring to create proxy, which wraps an outdated method, with transaction using a steps, तो आपको इससे use करना है अपने program, add the rate transactional के, जहां पर भी तुम्हारी, मतब DAO की implementation हो रही है, जहां पर तुम्हारा save record बना हुए नो, method, वहाँ यूज करना है, जिसे DAO में हमने, save record method बनायागा, save employee, इसके उपर, transactional लागा तो, वैसे अभी इसमें एक चीज़ और भी आएगी, enable करना पड़ता है, लेकिन उसके पर एक और चीज़ इन्होंने add up करा लिया था, वही बताऊंगी दिरे करके सारा, ठीक है, पहली बार में निकलवाती इसलिए हूँ, पता होता होता है, चीज़े student करते हैं नहीं बाद में आके परेशान हो जाते हैं, तो no bean named transaction manager available कहा रहा है, no matching transaction manager being found, for qualified transaction manager, एक काम करते हैं, तो यह transaction manager को ढून रहा है, और इसको नहीं मिल रहा है, तो हो सकता हमने spelling mistake किया, चेक कर लेते हैं, तो हमने transaction manager, अच्छा हमने TM रिखते हैं ना, शॉट में ना, और यह कौन सी रूण रहा है, तो मतलब क्या है इसका, कि सारी beans के नाम अपने हिसाब से नहीं रहा है, ठीक है, कुछ beans के नाम, हमने कहां से लेने हैं, जो भी दिये जा रहे हैं, तो एक काम करते हैं, जिसने error दिया न, वो क्या कह रहा है, no matching transaction manager bean found, with qualified this, poppy मारे थे इसको, और इसे कहां ले लेते हैं, यहां बेज़ोपी, तो यहां पे इसका नाम transaction manager डाल देते हैं, लेकि यह इसी नाम की bean को ढूण रहा है, और नहीं मिल रही, इसलिए हमें परेशान कर रहा है, कि भई bean नहीं मिल रही, अभी run करते हैं, यह बला problem भी solve हो गया, तो यह जैसे जैसे problem solve हो रहे हैं, वैसे वैसे आपको idea हो रहे हैं, कितनी चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है, जब काम हो जाहेदा, तो प्रोग्राम भी चल जाएगा, तो अब यह देखो, इसने क्या क्या किया, select value कराया, update hibernate sequence, record saved 3, insert query दिखा रहा है, ठीक है, सब कुछ आ रहा है, अच्छा देखो, अगर आपने config.xml में, update की जगा पे, create लगा दिया, और app.java में, आप आपके इसको एक बार फिट से run करते हो, तो इस बार निया टेबल बन जगा, पुराना टेबल डिवीट मार दिया, निया टेबल बना दिया, तो इसके बार फिर create के जगा क्या लगा दो, update, वैसे अगर आपको लग रहा है कि इस नाम का टेबल नहीं है, फिर तो सीधा अपडेट की लगा दो कि तो भी टेबल बन जाएगी, लेकिन आपको लग रहा है कि पहले से टेबल है, उसको ओगर राइट करना है, तो अभी देखिए, आपके पास record आगया, ठीक है, तो अब मैंने अपडेट करा रहा है, तो second record बन गया, नाम से हमा रहा चाहे, कोई बाती, लेकिन ID देखो, अपने आप इंक्रमेंट हो रहा है, और इसमें इस बर क्या return किया, 2, 2 क्यो return किया, व्योंकि जो record सेव हो, उसका ID 2 है, आप Excel में जाकर चेक करना चाहो, वहाँ पे भी देख सकते हैं, आपका table बेच चुका होगा, ओके, तो ये हमारी महनत का फ़ल, I have a net template, एक बार की महनत है, अच्छे से समझ लो, कर लो, और बाद में तो copy-paste भी भी बारेंगे, एक्जेमेल फाइल उठाके, दिवारा दिवारा नहीं बनाएंगे, ये सिरफ है, first time सिखाती हूँ, और error भी दिखाती हूँ, ताकि प्रॉब्लम ना करें, हो जाए गया इतना, तो जितना कराया है, I think it's enough for today, अब लुए पहले इडवांस जावा की क्लास में लिए और अब स्प्रिंग की क्लास में लिए, इस से पता चलेदा, अब इसका मस तो चीका, अब इसको और दिन दाएगा, अब लोगों के लिए एक होमवक छोड़ रही हूं, जो यह वाली क्लास है न, इसी के अंदर हाइबरनेट टैंप्लेज में एच्टी डॉट करोगे, तो मैं अब डेट मैकट भी मिलेगा, तो अब डेट मैकट को एक बार आप खुछ से ट्राई करके देखो, तो मैं इसको लिख रही हूं, पिल हाल के लिए, डू इट यर्सल्व, ऐसे ही आपको डिलीट मैकट भी मिलेगा, बना बनाया, बस आपको आईडी बताना है, तो इनको एक्स्प्लोर करने के लिए दे रही हूं है, तो आपको बस यह देखना है, तो आपको बस यह देखना है, इन तीनों मैकट को, यह होमबक है, इस अफते का, बाकि इवीजन तो करना ही करना है, ORM का भी और ओटो वैरिंग का भी, जितना भी मैने सिखाया आज, और उसके सरसर आप इन तीनों मैकट को भी प्राक्टिस करोगे, तो आपका CRUD application complete हो जाएगा, ठीक है, जो पहले भी बना रहे थे, read, update, delete and create, तो create हम कर चुके है, read भी कर चुके है, all records को, single record को भी करना है, delete भी करना है, update भी करना है, इसके अलावा भी, आप लगों को क्या करना है, find करके, बताना है, other useful methods, आपको जो भी useful method लगे, explore करने के लिए दे रही हूँ है, इसके टेंप्लेट को, खीक है, कैसे टेंप्लोर करोगे, जब आप लोग यहाँ पर आओगे, employee.down में, जैसे कि आपने यहाँ पर लिखा, कहीं पर भी, ht. तो dot करके दिख रहे हैं, इतने सारे methods, इनको explore करके, इसमें से जो useful method आपको लगे, आप लोग उसकी list बनाओगे, और मुझे बताओगे, हो सके तो उसको use भी करो, DAO class के ने पर, अलग-लग method चाहेंगे, सभी के, और options भी चाहेंगे, अगर आपके पास कोई भी advanced Java का project है, जिसमें आपने JTBC का use किया था, वो JTBC में जो DAO class है, उसकी जगा पे आप इस DAO class का और configuration file का use कर सकते, तो background में आपका hibernate आजाएगा, instead of JTBC ले, बाकि front end आपका same रहेगा, clear है यहाँ तक हो सकता है, तो जितना ideas मैं गिरे रही हूँ, इसलिए दे रही हूँ, कि मैं चाहती हूँ कि आपके पास जो बीच में पांच दिन हैं इन पांच दिनों में जितना explore कर सकते हो चीजों को, उतना करना है, क्योंकि जतना आप अपने आप से exploring करोगे चीजों की, जैसे कि आपने web application में hibernate लगा लिया, एक तो आप यह practice करेंगे, ठीक है, तो आपके साथ इसके methods को find out करेंगे, तो आपको दो काम है, पहला यह रिखारे के सारे methods को find out करना है और देखना है, कौन-कौन से useful methods आपको दिखते हैं इसमें से, दूसरी चीज, in a web application, जो आपने अगर practice किया होगा, तो definitely आपके पास पड़ा होगा, उड़ाना, in a web application, apply, hibernate instead of, jdpc, जैसे वहाँ पर DAO में से function call करते थे, वैसे function call करना है, configuration file भी यहाँ पर ऐसी बनेगी, जैसे यहाँ पर बिनाई है, और कोई चीज नहीं है, बस दोनों को आप में जोड़ना है, तो इससे आपको try करना है, तो this is all your homework for this week, आप लोगों को एक web application में, hibernate का use करके, मुझे उसकी file का project file, जो है, zip format में, ग्रुप में share करनी है, मैंने marking system start कर दिया है, जो भी students को मैं काम गए रही हूँ, उसकी marking रखूँगी आपने पस, त्योंकि spring छोटी-मोटी चीज नहीं है, बहुत ज़रूरी है कि आप लोग हाथ के हाथ practice करते हैं, त्योंकि मुझे इतना पता है, अगर आप में अभी practice नहीं करें, अगला topic में जो भी पढ़ाऊंगी, विर्कुल समझ में नहीं आएगा, सर के ओपर से जाएगा, क्योंकि आपने एक चीज देखी, कल मैंने आपको auto-wearing सिखाई, वह हैं भी हाँ के सिखाया, dependency injection आज मैंने उसको इस्तेमाल कर दिया, आज मैंने आपको hibernate template सिखाया, कल मैं इसको इस्तेमाल कर दोगी फर्दर और नया topic सिखा दोगी, तो चीज़े plus होती चले जाएगे, एक भी चीज छोड़ो के आगे का समझ में आएगा, इसलिए मैं homework भी दे रही हो साथ की साथ में, assignment दे रही हो काम करने के लिए, कि ये काम आपको करके लाना है, तो next week तक Saturday तक मुझे ये सारा complete चाहिए, आप किसी भी दिन बीच में मेरे को इसकी zip file शेयर कर दोगे, मैं पूरी zip file देखूँगी, आपने क्या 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 नहीं क्या है, and according to that, आपकी में marking कर दोगी, जब आपका spring खतम होगा, मैं marks बताऊंगी भी, और सरसे भी शेयर करने वाली हो नीचे, ओके, और ये मेरे moment ही हर बैच में रहेगा, कि कॉन सुदेंट कितना काम करके ला रहा है, जितने काम आप करके लाएंगे, उत्के आउड़िंग मार्क्स लगाओ, ख्लेर हैं यहां तक सबको, ठीक है, तो अगले अपते तक इसको try कर लीजेगा, प्रोजेक्ट में शेयर कर देती हूँ, नक्सलास मेल्पेपर, बाइ पॉट टेड बेरियन.